हाँ भाई राम राम सारे भाईयाने एक बर फेरता है आज इस निसान के बारे में बात करेंगे यो जो निसान देख रहे हो कुछ समझे माया कई भाईयाने तो बेरा होगा इसका यो भाई एक नया ट्रांसपोर्ट का साधन है आज इसके बारे में बात करेंगे थो डिसी जरा तो भाई, जैसे ट्रांस्पोर्ट के साथ आने, अपने पास बाईक है, कार है, स्कूटर है, मेट्रो, सब कुछ है ये जो चीज है, ये बाईक है, इसको यूलू बाईक बोलते हैं, ये यहाँ पर लिखा हुआ है, यूलू बाईक तो ये साइकल है, एक्टुली बेंट्री वाली कह सकते हैं, ये इसका नाम है यूलू, और ये दिल्ली में कई जगां इसके स्टेशन बने हुए हैं, हम किसी भी स्टेशन से ये एक बाईक लेंगे, ये एप बेस्ट बाईक है, और इसके कुछ चार्जिज होते हैं, ये दस मि कि लिए बहुत बहुत धारी फूबिया है जैसे की आप अगर इसको रोग दो अपने आपको पॉज बटन दबाना है तो आपका टाइम नहीं बढ़ेगा मतलब अगर आपने सुबह आड़ लिया है और सामके 6 बजे भी वाफिस कर रहे हैं बीच में आपकी बाइक खड़ी रही है तो उसका कोई नुकसान नहीं है वो टाइम काउंट नहीं होगा तो 50 रुपए में ये बेसिकली अगर आप ओफिस जाते हो समझो यहां पर आप मेट्रो सेशन से उतरे आपका ओफिस 4 किलोमेटर दूर है तो आप ये बाइक ले सकते हो यहां से एप से ओन करेंगे तो आपकी राइड स्टार्ट हो जाएगी आप इसको लेके ओफिस जा सकते हो वहां पर पूरे दिन आप इसको पार्किंग में खड़ी कर सकते हो पार्किंग में खड़ी करने के बाद सामको आ और हेलमेट नहीं पहनना है और चोरी भी नहीं हो सकती यह पाइक जैसे आप इसके अपने मोबाइल से लोग कर देंगे तो इस पाइक को कोई नहीं लेकर जा सकता है तो अभी हमने यह पाइक यहाँ पर नई दिली से सिवाजी स्टेडियम जो मेट्रो स्टोशन है इसके पास झाल झाल बाइए बहुत अच्छी बाइक है मैं इसको लेके पूरा सिपी घूम चता हूँ अभी ही सिपी के इनर सर्चल पर घूम रहा हूँ और इसको कहीं भी चड़ा दो फुट पाथ पे कोई जाम में नहीं फसना पैदल आदमी से भी कम जगह रोकती है और ना आवाज आ रही है ना पॉलूशन रही है मज़शनार भाई कहा थे स्पीड बहुत अच्छा है मैं तो फुल एंजॉई कर रहा हूं आज मोसं भी मेरा साथ दे रहा है रात को बारिश हुए है यहां तो बड़ा जबर्दस्ट मोसं और रहा है और उस मोसम में इस बाइक की सावारी है, एकदम सौने पे सौटाइब मैं तो फूल इंज्डु आई कर रहा हूं दो इसमें दो हो रहन है एक को यह हो रहन है, इसके बाद काफी का में इस के लाभा यह किये है इसमें स्काइकिल की गंतीज चैसा है और इसके अलावा ये दो ब्रेक हैं ये पीछे वाले टायर का ये आगे वाले टायर का ब्रेक है यहां से आपको स्कैन करनी पड़ती है जब आप और करेंगे तो भी यहां से स्कैन कर सकते हैं इसके अलावा इसके यह जो सुकर है यह बहुत मलबूत है इसके वज़े से आपक तो गटे में कोई धक्का नहीं लगता है, अगर आपके पास बैग है, छोटा बैग है, यहां रख सकते हो, इसमें आप फैंक कर सकते हो, और बाकी ज्यादा फंक्शन नहीं है, पीछे स्टैंग है, और बाकी अभी मैं आपको इसमें स्क्रीन रिकोर्डिंग करके इसमें कर देगा, यह अभी हमने खड़े करती है, अब मोबाइल में एप्रिकेशन ओप कर देंगे, तो यह लोग हो जाएगी, और हमारे जितने पैसे कटने थे, वो इसमें कट जाएगे, कर देपे देख़े, इसमें प्रिकेशन चाहिएन रिकोर्डिंग कर देख़े झाहिए, यह यह लोगव मोजद कर दोतों स्क्रीन पाएगे, जाएगे.